कभी घमंड आ जाए ज़िंदगी में, कभी घमंड आ जाए ज़िंदगी में तो शमशान का एक चक्कर ज़रूर लगा लेना। आपसे भी बेहतरीन लोग वहाँ राख बने हुए हैं, राख बने हुए हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अलका यादव और हर शनिवार की तरह इस शनिवार भी आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक और Motivational Story. जी हाँ, और आज की कहानी का नाम है तीन गुरु। एक बार की बात है, एक बहुत ही सफल बिजनेसमैन अपने बिजनेस की कामयाबी का दिन सेलिब्रेट कर रहे थे और स्टेज पर सभी लोगों को बता रहे थे कि उनकी बिजनेस की कामयाबी का क्या मूल मंत्र है, क्या उपाय है। तो उन्होंने बताना शुरू किया कि जैसे ही उन्होंने जब शुरू शुरू में बिजनेस स्टार्ट किया था तो उनको कोई भी सफलता नहीं मिल रही थी और उनके जीवन में घर से भी बहुत ज़्यादा परेशानियां थी, बिजनेस भी सफल नहीं हो रहा था। एक दिन उन्होंने तंग आकर घर छोड़ दिया और घर छोड़कर वो निकलकर दूर कहीं जाने लगे। जैसे जैसे वो दूर जा रहे थे, अचानक ही रात हो गई। उनके ये नहीं समझ में आ रहा था कि अब मैं रात को जाऊं कहाँ। थोड़ी ही दूर चलने पर उनको एक आदमी दिखाई दिया। वो एक घर के बाहर खड़ा था और घर के बाहर दीवार में छेद करने लग रहा था। तब इस बिजनेसमैन ने उससे कहा कि क्या तुम मुझे एक रात ठहरने के लिए दोगे? जगह चाहिए, सिर्फ आज आज की रात काटनी है। वो व्यक्ति हंसने लगा और उसने कहा, ये मेरा घर कहाँ है? मैं तुम्हें यहाँ का मालिक नज़र आ रहा हूँ? मैं तो एक चोर हूँ और इस दीवार में छेद कर रहा था चोरी करने के लिए। लेकिन पता नहीं क्या हुआ, उस चोर को ये बिजनेसमैन बहुत ही अच्छा लगा और उसने कहा, चलो तुम मेरे घर चलो, एक रात की ही तो बात है, और वहाँ पर आप रुको और सुबह जहाँ जाना हो चले जाना। दोनों वहाँ पर चले गए। उसके बाद बिजनेसमैन बताते हैं कि वो चोर इतना अच्छा निकला कि जब तक इनको वहाँ रहने का मन किया ये वहाँ पर रहे और एक रात नहीं, इन्होंने वहाँ पर पंद्रह रातें गुजारी। और हर रात को जैसे ही बहुत ज़्यादा रात हो जाती थी, चोर इनको कह के जाता था कि आप भगवान का नाम लें और आराम से सो जाएं, मैं अपना काम करके आता हूँ। और जैसे ही चोर लौट कर आता, बिजनेसमैन उससे हर रोज़ एक ही सवाल करते कि क्या आज कोई बड़ा माल हाथ लगा? और चोर उनको बताता कि नहीं, आज तो कोई माल हाथ नहीं लगा है, कल देखते हैं, कल ज़रूर मिलेगा। इस तरह से धीरे धीरे करके पंद्रह दिन बीतते गए। और तो ये था चोर उनका पहला गुरु। चोर ने उनको सिखाया कि जीवन में पॉजिटिविटी कितनी ज़रूरी है, पॉजिटिव रहना कितना ज़रूरी है। चोर हमेशा ये आशा रखता था कि आज नहीं तो कल, कभी ना कभी अच्छा ज़रूर होगा। तो ये था बिजनेसमैन का पहला गुरु। इसके बाद पंद्रह दिन के बाद बिजनेसमैन ने सोचा कि अब मुझे यहाँ से चलना चाहिए और कहीं और जाना चाहिए। वो इस घर से निकलकर जैसे ही कुछ दूर आगे चलने लगे, उनको रास्ते में एक कुत्ता दिखाई दिया और वो कुत्ता तेज़ तेज़ भाग रहा था। उनको भी लगा कि पता नहीं ये कहाँ जा रहा है। उन्होंने उसको पीछा करना शुरू कर दिया। आगे जाकर क्या देखता है कि आगे एक नदी थी। कुत्ता नदी के पास जाए और झट से वापस आ जाए, फिर जाए, फिर आ जाए। बिजनेसमैन को भी बड़ी प्यास लगी थी, गर्मियों के दिन थे, गर्मी हो चुकी थी। उन्होंने वहाँ से पानी पिया और अपनी प्यास बुझाई, लेकिन कुत्ता फिर से जाए और वापस आ जाए, यही होता रहा। बिजनेसमैन ने वहाँ जाकर देखा कि आखिर बात क्या है, तो उन्होंने क्या देखा कि कुत्ता अपनी ही परछाई को देखकर डर जाता था और वापस आ जाता था। ऐसा बहुत बार करने के बाद एक बार कुत्ते ने क्या किया कि ज़ोर से नदी के अंदर एक छलांग लगा दी और उसके बाद वहाँ से पानी पिया और झट से बाहर आ गया। तो बिजनेसमैन का ये था दूसरा गुरु। कुत्ते से उन्होंने सीखा कि जीवन में जंप करना, छलांग लगाना बहुत ज़रूरी है। क्या पता उस जंप के नीचे से ही मुसीबत निकल जाए। इसके बाद जैसे ही वो आगे जाने लगा, एक गांव में पहुंचा और रात हो चुकी थी। उनको वहां पर एक बच्चा आता हुआ दिखाई दिया और बच्चे ने हाथ में मोमबत्ती ली हुई थी। बच्चा जैसे जैसे आगे बढ़ा, बिजनेसमैन ने उन्होंने पूछा कि ये जो तुमने मोमबत्ती जलाई है, तुम्हें पता है ये उजाला, ये रोशनी कहाँ से आई है? बच्चे को लगा अच्छा ये तो मुझे बुद्धू बना रहा है, पागल बना रहा है। बच्चे ने झट से मोमबत्ती बुझा दी और बच्चे ने इन्हीं से प्रश्न किया कि अब आप पहले मुझे ये बताओ कि जो ये उजाला था, ये रोशनी थी, ये कहाँ गई? ये सुनकर बिजनेसमैन को बहुत ज़्यादा हैरानी हुई और ये था उनका तीसरा गुरु। यहाँ से बिजनेसमैन को सीख मिली कि हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। आपके सामने कोई भी व्यक्ति हो, उसको कभी भी किसी भी रूप में छोटा ना समझे। कोई भी किसी भी तरह से आपसे होशियार, अकलमंद या किसी भी तरह से आपसे बेहतर हो सकता है। तो इस तरह से जिस तरह उस बिजनेसमैन ने अपने जीवन में इन तीन गुरुओं की बातों को अप्लाई किया और एक सफल बिजनेसमैन हुए, ठीक इसी तरह ही हमें भी अपने जीवन में इन तीन चीज़ों को बहुत महत्व देना चाहिए। पॉजिटिविटी रखनी चाहिए। कितना ही गलत हो रहा हो, कितनी ही समस्याएं, मुसीबतें, परेशानियां आ रही हो, हमें एक आशा ज़रूर रखनी चाहिए। जैसे आजकल हमारे देश में क्या पूरी दुनिया में कोरोना काल छाया हुआ है, लेकिन फिर भी हम इस आशा के साथ कि आगे आने वाले दिन बेहतर होंगे, अच्छा होगा, हम आराम से जी रहे हैं। तो हम सब पॉजिटिविटी रखें। इसी तरह से ही जीवन में जंप करना बहुत ज़रूरी है। तो अपने जीवन में एक जंप तो बनता है। आप दूसरे गुरु को भी फॉलो कीजिएगा। और तीसरा सबसे महत्वपूर्ण, जब भी आप सफल हो जाते हैं या कुछ पा लेते हैं तो कभी भी आपके अंदर घमंड नहीं आना चाहिए। अंत में केवल दो ही लाइनों के साथ अपनी कहानी को समाप्त करना चाहूँगी कि हारोगे नहीं तो सीखोगे कैसे, हारोगे नहीं तो सीखोगे कैसे, सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे। इसी तरह से आप हर शनिवार की तरह मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरी कहानियाँ सुनते रहिए, खुश रहिए, सुरक्षित रहिए और मेरी स्टोरीज़ को यूं ही लाइक करते रहिए। अगले शनिवार आपसे फिर मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्कार।